हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। चार अक्टूबर दो हज़ार बाईस नवा नवरात्रि व्रत, माँ सिद्धिदात्री पूजा का शुभ मुहूर्त, मंत्र भोग, कन्या पूजन मुहूर्त विधि, मनोकामना पूर्ति मंत्र व उपाय। अश्विन मास में आने वाली नवरात्रि के नवे दिन माता सिद्धिदात्री का पूजन, हवन, कन्या पूजन और पारण किया जाता है। नवरात्रों की नवमी के दिन दुर्गा माँ के नवे स्वरूप माँ सिद्धिदात्री का पूजन होता है। इस दिन को दुर्गा नवमी या महानवमी भी कहते हैं। सिद्धिदात्री माँ दुर्गा का नवा स्वरूप है, इन्हें नवी शक्ति कहा जाता है। आज हम आपको साल दो हज़ार बाईस अश्विन नवरात्रि की नवमी तिथि, पूजा मुहूर्त, कन्या पूजन मुहूर्त, माँ के पसंदीदा रंग, मंत्र, भोग और इस दिन किए जाने वाले उपायों के बारे में बताएंगे। नवरात्रि नवमी शुभ मुहूर्त दो हज़ार बाईस। साल दो हज़ार बाईस में अश्विन नवरात्रि की नवमी तिथि का व्रत चार अक्टूबर को रखा जाएगा। नवमी तिथि आरंभ होगी तीन अक्टूबर सायंकाल चार बजकर सैंतीस मिनट पर। नवमी तिथि समाप्त होगी चार अक्टूबर दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त होगा सुबह चार बजकर अड़तीस मिनट से पाँच बजकर सत्ताईस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक। नवरात्रि का पारण होगा चार अक्टूबर दोपहर दो बजकर बीस मिनट के बाद। महानवमी कन्या पूजन मुहूर्त दो हज़ार बाईस। कन्या पूजन का लाभ मुहूर्त होगा सुबह दस बजकर इकचालीस मिनट से बारह बजकर दस मिनट तक। अमृत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर दस मिनट से दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट तक और शुभ मुहूर्त होगा दोपहर तीन बजकर सात मिनट से शाम चार बजकर पैंतीस मिनट तक। माँ सिद्धिदात्री स्वरूप। नवरात्रि के नवे दिन माँ दुर्गा के नवे स्वरूप देवी सिद्धिदात्री की पूजा का विधान है। माँ दुर्गा का यह रूप हर प्रकार की सिद्धि प्रदान करने वाला माना जाता है। माँ कमल पर विराजमान है। इनकी चार भुजाएं हैं। माँ के दाहिने हाथ में गदा और दूसरे हाथ में एक चक्र और दोनों बाएं हाथों में शंख और कमल हैं। माँ का वाहन सिंह है। माँ सिद्धिदात्री पूजा विधि। नवरात्रि के नवे दिन पूजा स्थल को स्वच्छ कर माँ के प्रिय गुलाबी रंग के वस्त्र धारण करें। अब भगवान गणेश, समस्त देवी देवताओं और देवी सिद्धिदात्री का आवाहन कर धूप दीप जलाएं। माँ को रोली, अक्षत, फल, फूल, श्रृंगार का सामान अर्पित करें और हलवा, पूरी व खीर का भोग लगाएं। अब देवी सिद्धिदात्री के मंत्र ओम देवी सिद्धिदात्री नमः का जाप करें। व्रत कथा का पाठ कर आरती करें। नवमी तिथि उपाय। नवरात्रि की नवमी तिथि के दिन मां सिद्धिदात्री की पूजा के बाद हवन और कन्या पूजन करें। इससे जीवन में शुभ फल मिलते हैं। नवमी तिथि को पीपल के ग्यारह पत्ते लेकर एक माला बना लें और नवरात्रि की नवमी के दिन भगवान हनुमान जी को चढ़ा दें। इससे धन लाभ के साथ ही हर काम में सफलता प्राप्त होती है। विवाह संबंधी बाधाओं को दूर करने के लिए नवरात्रि की महानवमी के दिन देवी सिद्धिदात्री को सुहाग का सामान और सिंदूर अर्पित करें। इस दिन श्री यंत्र की पूजा विधिवत करने से इसे पूजा स्थल में रखना लाभकारी सिद्ध होता है।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारी पसंद आई हो तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।